आज हम जानेंगे अदरक और उससे होने वाले फ़ायदों के बारे में। सर्दी हो या गर्मी, अदरक का नाम सुनते ही गरम-गरम अदरक वाली चाय की याद आ जाती है। वैसे तो अदरक पौष्टिक खाने को और भी स्वाद और पौष्टिक बना देता है, इसीलिए इसकी किचन में एक अलग और ख़ास जगह होती है। अदरक में जो एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं वो एंटीसेप्टिक भी होते हैं। इससे एंटी एजिंग, मुहासों की समस्या, त्वचा के जलने, रूसी, बाल झड़ने आदि में मदद मिलती है। आइए अब अदरक के फायदे जानते हैं। यह डेंड्रफ का सफाया कर देता है। अदरक के तेल के इस्तेमाल से बालों में डेंड्रफ नहीं होता और बाल जल्दी बढ़ते हैं। सिर का ब्लड सर्कुलेशन बढ़ता है, बाल मुलायम और चमकदार होते हैं। इसमें मौजूद फास्फोरस, जिंक और विटामिन से बाल रूखे और दो मुंह वाले नहीं होते। चलिए इसको यूज़ करने की विधि जानते हैं। अदरक को घिसें और ऑलिव ऑयल के साथ मिला लें। इसे अपने स्कैल्प की पाँच मिनट तक मसाज करें और फिर रात भर के लिए छोड़ दें। अगली सुबह किसी भी माइल्ड शैम्पू से धोएं। कंडीशनर का इस्तेमाल हरगिज़ ना करें। अदरक के रस को जली हुई स्किन पर लगाएं, राहत मिलेगी। अदरक में शहद और नींबू मिलाकर चेहरे पे लगाने से मुहासे और दाग धब्बे दूर हो जाते हैं। शहद रोम छिद्रों की गहराई से सफाई करता है और नींबू में एंटी फंगल और एंटी बैक्टीरियल तत्व होते हैं जो मुहासे और दाग धब्बे दूर कर देते हैं। अदरक से आप नेचुरल मॉइस्चराइज़र भी बना सकते हैं। इसके लिए एक अदरक को घिस लें और उसमें तीन चम्मच शहद मिला लें। फिर इसमें आधी कटोरी ग्लिसरीन मिलाएं। इसे फेस पैक के रूप में पूरे चेहरे पे लगा दें। कुछ देर में सूखने के बाद पानी से अच्छी तरह धो लें। प्राकृतिक चीज़ें हमेशा से ही आर्टिफिशियल चीज़ों से ज़्यादा विश्वसनीय रही हैं और इसका इस्तेमाल शरीर को किसी भी तरह का नुकसान नहीं पहुंचाता। इसीलिए हमें प्रकृति का ध्यान रखना है और इसे स्वच्छ बनाना है, क्योंकि प्रकृति स्वच्छ तो आप स्वच्छ। जुड़े रहिए जानने के लिए ऐसी ही स्वास्थ्यवर्धक बातें।